Sat Sri Akal to everyone, Aman this side, your yoga and fitness trainer. Hope you all are doing great. Welcome all to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कुछ ऐसी breathing techniques जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होगी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए, और अगर आपको कोरोना हो गया है तो उस टाइम पे भी ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने वाली है। हम सबको पता है कि दिन बर दिन कोरोना के केसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, अनवांटेड मेंटल स्ट्रेस क्रिएट हो जाता है। ऐसी सिचुएशन होती है कि आप बाहर की चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाते हो, तो सबसे बेस्ट चीज़ जो आप कर सकते हो, आप खुद को इंटरनली स्ट्रॉन्ग करो, और यही सबसे बड़ा पावर है आपके पास, आपकी will power. आप खुद को अंदर से जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखोगे, अगर आपके पास कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप उसको आसानी से फेस कर पाओगे। और यही एक मेन लॉजिक है जिसकी वजह से कुछ लोग बहुत आराम से किसी भी सिचुएशन से बाहर निकल आते हैं, लेकिन कुछ लोग उसी नॉर्मल सिचुएशन में स्टक हो जाते हैं। फर्स्ट मैसेज मैं आपको देना चाहूँगी कि हम मानते हैं कि बहुत बुरे हाल है, बाहर बाहर जाना सेफ़ नहीं है। सबसे पहले पैनिक नहीं होना है। डर एक ऐसी चीज़ है जो अपनी तरफ चीज़ों को अट्रैक्ट करती है। किसी भी चीज़ से आप जितना डरोगे वो आपके ऊपर उतनी ज़्यादा अट्रैक्ट होएगी। सो सबसे बेस्ट चीज़ है डरना नहीं है, स्टे स्ट्रॉन्ग स्टे काम। जो आपको करना है वैक्सीनेशन लगवानी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है वैक्सीनेशन को लगवाना। वैक्सीनेशन बहुत ही अच्छे लेवल पे हर जगह स्टार्ट हो गई है, स्पेशली इन इंडिया। तो आप जितना जल्दी हो सके खुद को वैक्सीनेट करवाओ। 18+ तक स्टार्ट हो चुकी है। तो लेडीज़ आपको कुछ ध्यान रखना है कि पीरियड्स के 5 दिन पहले या 5 दिन बाद आपको वैक्सीनेशन नहीं लगवानी, और जो बाकी टाइम है उस टाइम पे आप वैक्सीनेशन लगवा सकते हो, जो कि बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा, मान लो आपको वैक्सीनेशन लगवाने के बाद कोरोना हो भी जाता है तो उससे फ़ायदा ये होगा कि कम से कम आपको उसके जो इल इफ़ेक्ट है बहुत ही कम दिखेंगे कंपेरेटिव टू those people जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं करवाई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले आपको वैक्सीनेशन लगवाना है। सेकेंडली, अवॉइड सोशल गैदरिंग। शादी हो, कोई भी फंक्शन हो, कुछ टाइम के लिए अपनी और अपनी फैमिली की सेफ्टी के लिए हमें वो अवॉइड करनी है। जितना हो सके उतना ज़्यादा अवॉइड करो सोशल गैदरिंग को। मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हमें बार बार बोली जाती है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग इन चीज़ों को नहीं फॉलो करते हैं। प्लीज़ गाइस ऐसा मत करो, ये बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा काढ़ा पीते रहना आप लोगों को। हम लोग इंडिया में रहते हैं तो हम सभी के पास काढ़े अवेलेबल हैं। हमारे रसोई में ही बहुत सारी ऐसी सारे मेडिसिनल हर्ब्स है जो हमारे पास अवेलेबल होती है, आप उनको डेली यूज़ करें। और उसके अलावा डेली ही आपको योगा और प्राणायाम ज़रूर करना है। ये आपके ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करेंगे और आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने वाले हैं। तो अभी हम कवर करते हैं फर्स्ट प्राणायाम, जो आपकी लंग्स की कैपेसिटी को इंक्रीज़ करेंगे। और covid के केस में कोविड के केस में अभी जो सबसे कोविड की केस में जो अभी सबसे बड़ा इफेक्ट सामने आ रहा है वो है ऑक्सीजन लेवल का कम होना बॉडी में। उसका रीज़न है लंग कैपेसिटी डिक्रीज़ होना। हमारे लंग्स प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में ऑक्सीजन बहुत कम हो जाती है और इसी की वजह से डेथ रेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए कि हम अपनी लंग्स की क्लीनिंग करें खुद से ही और जितना हो सके उसे एक्टिव बनाने की कोशिश करें, ताकि अगर आपको फाइट करनी भी पड़ती है covid से तो आप स्ट्रॉन्गली उससे फाइट कर सको। तो फर्स्ट जो अभी हम करने वाले हैं वो है Bhramari. तो मैं सबसे पहले आपको तरीका बताऊंगी कि Bhramari करते कैसे है, फिर उसके बाद में दिन में कितनी बार करना है। सबसे पहले Bhramari में आप Humming sound प्रोड्यूस करते हो, लाइक ये साउंड आपको प्रोड्यूस करनी है। जितना लंबी आप साउंड प्रोनाउंस करोगे उतना ही ज़्यादा वाइब्रेशन आपकी बॉडी में ट्रेवल करेंगी। और इन वाइब्रेशन से क्या होता है, हमारी बॉडी में NITROUS OXIDE की प्रोडक्शन होती है। जो NITROUS OXIDE है वो रेस्पिरेटरी डिजीज़ से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो जब भी आप Bhramari करोगे, Humming sound प्रोड्यूस करोगे, उसकी वाइब्रेशन से NITROUS OXIDE प्रोडक्शन होगी, जिससे आपके लंग्स स्ट्रॉन्ग बनेंगे और अगर कोई आपको इशू है लंग्स से रिलेटेड तो वो डेफिनेटली अपने आप ही क्योर हो जाएगा। सो फर्स्ट थिंग, अभी हम Bhramari की तरफ चलते हैं कि हम Bhramari करेंगे कैसे। सबसे पहले आपको थंब से अपने ईयर क्लोज करने हैं लाइक this. अब उसके बाद अपने टू फिंगर से, सेकंड और थर्ड फिंगर से आईज क्लोज करो। Now breathe in, have a deep breathe in. Again breathe in. Do it 4 times. जैसे आपके 4 कंप्लीट हो जाएंगे, take your hands down. Now breathe in and breathe out. Do normal breathing, have a focus on your breathing. Do it 5 times.
जैसे ही 5 ब्रीदिंग कंप्लीट हो जाएगी आपको अपने हाथ रब करने हैं, उसके बाद आंखों पे लगाओ और आईज ओपन कर लेनी है। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कोरोना के टाइम पे आपको कोरोना से फाइट बैक करने के लिए। तो इसको आप मॉर्निंग एंड इवनिंग दोनों टाइम रिपीट करोगे। और इसमें ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप एम्प्टी स्टमक होने चाहिए, एम्प्टी स्टमक हो तो वाइब्रेशन अच्छे से ट्रेवल करती है, लेकिन अगर आपने खाना खा लिया है तो भी आप इसको आसानी से कर सकते हो, इसको करने में कोई दिक्कत नहीं है। इवन रात के टाइम में आपको नींद नहीं आ रही है उस टाइम पे भी आप Bhramari करो, आपको बहुत अच्छी नींद आने वाली है, आपको मेंटल स्ट्रेस को रिलीज़ करता है। तो कोरोना के टाइम पे मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए भी ये बहुत ही अच्छा प्राणायाम है जिसको आपको डेली प्रैक्टिस करना है। आप इसको स्टार्ट करोगे 5 रेप्स से, डेली 5 रेप्स करो, फिर आप इसको इंक्रीज़ करो 10 रेप्स 15 रेप्स तक आराम से लेके जा सकते हो। अगर आप इतना करना शुरू कर दोगे, गारंटी दे रही हूँ कि आपका विद इन 6 to 7 days आपका पूरा माइंड सेटअप ही चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको कोई स्ट्रेस नहीं रहेगा, you know you can fight with anything. So अभी हम चलते हैं प्रॉपर ब्रीदिंग टेक्निक की तरफ। जो एक्चुअली दिक्कत ये चुकी है कि हम लोग ऐसी लाइफस्टाइल के हैबिचुअल हो चुके हैं कि हमें हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा फास्ट करने की आदत हो चुकी है। तो यही चीज़ हो रहा है कि हम ब्रीदिंग भी इतना ज़्यादा फास्ट करनी शुरू कर दिया हम लोगों ने कि हम अपने असली तरीका भूल ही चुके हैं जो ब्रीदिंग का हमें बताया गया है। तो हमें बहुत ही डीप एंड स्लो ब्रीदिंग करनी है और होल्ड के साथ करना है, कुंभक लगाना है। कुंभक बहुत ही ज़रूरी है अगर आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करना चाहते हो। तो अभी हम फर्स्ट सिर्फ ब्रीदिंग टेक्निक कवर करें कि आप ब्रीदिंग कैसे करते हो। सबसे पहले ध्यान मुद्रा में आओगे, have a deep breathe in. जैसे आप ब्रीद इन करोगे स्टमक मसल कॉन्ट्रैक्ट होने वाली है, स्टमक अंदर की तरफ जाएगा और उसके बाद आपको कुंभक लगाना है, ब्रीदिंग को होल्ड करना है कम से कम 5 सेकंड के लिए। So now breathe in, stay 1 2 3 4 5, now breathe out. जितनी लंबी सांस ली है उतनी लंबी सांस छोड़ोगे, इवन उससे ज़्यादा छोड़ोगे वो ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए। 5 काउंटिंग तक ब्रीद इन करो, 7 काउंटिंग तक ब्रीद आउट करना है। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप इस टेक्निक से ब्रीदिंग करना शुरू कर दोगे तो कुछ दिनों में ही डिफरेंस फील होना शुरू हो जाएगा। तो एक बार फिर से करेंगे हम breathe in, soundless effortless breathing करनी है आपको। ब्रीद इन, अब इसको आप क्रिया के साथ, हाथों के साथ कैसे यूज़ करोगे, हाथ यहाँ पे रखो। Now breathe in, take your hands up.
Now take your hands down and breathe out.
3 times repeat करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप खुद को हील करना चाहते हो। ये स्टार्टिंग है, उसके बाद आप धीरे धीरे इंक्रीज़ कर सकते हो। 15 के 3 सेट लगाने, 15 के 2 सेट लगाने, वो टोटली आपके ऊपर, आप कितना टाइम खुद को दे सकते हो। This is the second exercise. और थर्ड थिंग जो भी रिसेंट रिसर्च में प्रूव हुआ है कि अगर आप लेट के ब्रीदिंग करते हो वो आपके लंग कैपेसिटी को बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव कर देता है, आपके लंग्स के लिए बहुत अच्छा है। तो अगर आप लेट के कोई भी ऐसी एक्सरसाइज कर रहे हो जिसमें आपको बार बार ब्रीदिंग करनी पड़ रही है तो ये आपको डेफिनेटली करना है। इसी का एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ। अभी आप करोगे कोबरा पोज। कोबरा पोज में आप पेट के बल उल्टे लेटते हो और उसमें आपको ब्रीदिंग करनी होती है। इसमें आपके लंग्स, बैक, स्टमक सारे के सारे मसल्स इन्वॉल्व होती है। तो ये एक ऐसा आसन है जो आपके पूरे ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। पूरी बॉडी की स्ट्रेचिंग इस एक एक्सरसाइज में हो जाती है। तो अभी हम करने वाले हैं कोबरा पोज।
सबसे पहले आपको अपने एल्बोज को ग्राउंड पे लेके आना है। उसके बाद take your elbow maximum back. Now lift your upper body up. आपके एल्बो नीचे ग्राउंड पे टच होने चाहिए। अभी आप करोगे maximum breathing in this position, जितनी आप कर पाओगे। Then take your head down, relax for 5 seconds. Again lift your body up, do maximum breathing as much as you can do. Just have a gentle and deep breathing. Then take your head down. 2 या 3 हो जाने के बाद आप अपने हाथों को क्रॉस करोगे, head down and relax for 30 seconds.
तो अभी हमने कवर की है कुछ बेसिक breathing techniques. अगर आप इनको डेली प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे तो नो डाउट आपको एक ड्रास्टिक चेंज खुद में फील होगा। आप अंदर से फील करोगे कि you are more positive और आप उस स्ट्रेस को आराम से हैंडल कर पा रहे हो जो वर्कलोड की वजह से हो रहा है या फिर आप एक रूम में लॉक हो गए उसकी वजह से हो रहा है। एक बहुत ही कॉमन फैक्ट सामने आया कि जो लोग फिटनेस से जुड़े हुए हैं, जो लोग डेली वर्कआउट कर रहे हैं, उन लोगों को अगर covid हो भी जाता है तो नॉर्मली उनकी रिकवरी घर में ही हो जाती है। तो या अगर आप मुझसे जुड़े हो तो मैं आप सब लोगों को ये सजेस्ट करूँगी कि please start doing workout daily. कुछ भी करो, योगा करो, जिमिंग करो, प्रॉपर या फिर एरोबिक्स करो, डांस करो, कुछ भी करो, अपनी लाइफ में 1 घंटा खुद के लिए एक्टिव वर्कआउट को देना है जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये हम सब के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हम खुद के साथ कनेक्ट होना शुरू कर दें, खुद से इंटरनली हील करना शुरू कर दें, ताकि हमें मेडिसिन्स पे कम से कम डिपेंडेंट होने की ज़रूरत पड़े। That's all for today's video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और आपको ऐसा लगे इसमें कुछ भी ऐसा है जिस और की हेल्प कर सकता है तो do share with others. आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो press that thumbs up button, it will motivate me more to make such kind of videos. और let me know in the comment section कि नेक्स्ट वीडियो मेरे को किस टॉपिक के ऊपर बनानी चाहिए ताकि हम उसी टॉपिक को ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर सकें। You can follow me on Instagram, my user is amandeep.rajput.75 You can join my live classes for fitness and yoga. If you want to join, just let me know in the comment section that you want to join. Catch you soon in the next video. Till then, stay healthy, stay safe. Thank you.